देखिए माध्यक है ना मीडियन है ना मीडियन पढ़ेंगे मीडियन यानि की माध्यक है अथरीस तवियत खराब मेनेज करना ठीक है मीडियन यानि की माध्यक और कई लोग इसको मध्धिका भी कहते है यानि कि जामिती में मीडियन का मतलब होता है मध्धिका है त्रीवुज आठ बारा छे और पंदरा एक तो इसका माध्यक निकालना है आपको एक और सिरीज लेता हूँ साथ एक पंदरा नो आठ पांच इसका माध्यक मेडियन निकालना है ना मेडियन मतलब बाई पोजीशन बिलकुल बीच में बिलकुल मत्य में कोन बेठा है बस समझ आई बाद अब देखो क्या है कहानी सुरिए सबसे पहले तरीका होता है कि सबसे पहले छोटे से बड़े के करम में जमाना है सबसे पहले जमाना है छोटे से बड़े में तो चलिए जमाना लेते हैं सबसे चोटा कोई है छे, छे के बाद उसके बाद आठ, आठ के बाद नो, नो के बाद बारा और फिर पंदरह, कोई है सबसे बीच में, नो, तो इसका माध्यक क्या हुआ, नो, सबसे बीच में देखो ना, बिल्कुल बीच में कोई है, नो, इसको जमाल है, सबसे पहले क्या यहाँ और वन एक हे फिर वन गे बाद कोई प्रॉट आएगा वन के बाद फाइफ फाइफ याँ यहाँ दो बिल्कुल बिल्कुल मधियर तीन लोग इदर छड़ दो तीन लोग इदर छोड़ दो इसका मद्धिबिंदू बताइए साड़े साथ आएगा कि नहीं आएगा इन दोनों के बिलकुल बीच का तो जब भी इस प्रकार से मद्धिबिंदू आए मद्धिबिंदू किसी संख्या के उपर न जाए दो संख्या के बीच में जाए तो उस case में मद्धि बिंदू उन दोनों संख्याओं के बीच का नंबर साथ और आठ के बीच में साड़े साथ या फिर कैसे निकालना है साथ प्लस आठ बता दो साड़े साथ इस प्रकार से आता है क्या समझ में क्लियर है कैसे हमने मद्धि बिंदू पहले जमाना है छोटे से बड़े के क्रम में उसके बाद हम निकालें अब फॉर्मूला बताया था मैंने क्या फॉर्मूला बताया था देखें फॉर्मूला क्या लिखा हो मिलेगा आपको इसके लिए फॉर्मूला मिलेगा आपको माध्यक या फिर मीडियन हिंदी में इसको बोलेंगे n plus 1 by 2 वा पद, टम की जगह पद आ जाएगा, है न, और th की जगह वा जाएगा, n plus 1 by 2 वा पद, n plus 1 by 2 वा पद, जैसे भी है न, n plus 1 by 2 एथ टम, क्लिर, अब n क्या होता है, total लोगों की संख्या, n बराबर कितना यहां पर 5 है, यहां n बराबर कितन है न, और यहने की और यह सं है, यहने की इवन है, आती है क्या बात समझ में क्लिर, और के लिए यह फार्मूल लगता है, इवन के लिए क्या फार्मूला है, बताया था कल मैंने है न, इवन के लिए मीडियन, माध्यक या माध्धी का, माध्धी का है न, ठीक है, माध्यक का formula बनेगा, क्या बनेगा यार, हाँ, n by 2, n by 2th, टम, प्लस, वो था न, n by 2, प्लस, 1th, टम, टम या पद है न, और इसके बटे में क्या लेना है आपको गुद, ये तरीका है ठीक है, अब आप देख रहे हैं, क्या सच में इनका मध्यक निकालने के फॉर्मूलों के जरुरत थी नहीं बीच का हमने निकालना सेख लिया के ने सेख लिया ये तरीका ध्यान रखें बाकी ये फॉर्मूला ध्यान रखें ये फॉर्मूला कब काम आएगा मैं आपको बताता हूँ जब data बहुत ज़दा बढ़ा हो तो बहुत ज़दा बढ़ा हो पचासों नंबर हो तो उसके बीच में कहां मध्य में से बराबर करके बीच में खोजने जाएंगे इस प्रकार से फिर तो फॉर्मूल लग जाएगा किन लग जाएगा आती बात समझ में clear है न चलो यहां इनका बात समझ में है तो इनका बात रखेंगे पांच ओर एक छे छे बटा दो याने की अ $ 3 पद से अट यहां प्रेद के स्कानन यहां यहां इनका विलिफ ऑनकार पांफ रखेंगे जब सम संग्या सम वाना सबसे दियान रखना चोटे से बड़े क्रम में जमाना है, already जमा हुआ या फिर आपको अरेंज करना है, clear, 6 रखोगे तो 6 by 2, 3rd time, आएगा न 3rd time, 3rd time, प्लस, यहां 6 रखोगे, n बराबर 6, तो 6 by 2, 3 plus 1, 4th time, by 2, तो क्या है 3rd time भहिए आपका, पहला दूसरा है, 3rd time और यह 4th time, 3rd और 4, 7 और 8, तो रख है, 3rd time, पंद्रा बटा दूस आएगा, साड़े सा, देखो यही तो हुआ था न, यहां भी, यहां भी तो यही किया था, clear है इतनी बाट, ठीक है है न, तो इन फॉर्मूले को अतना ज़्यदा लोड नहीं ले न, ठीक है लेकिन यह फॉर्मूले आपको याद रखने यहां पर रोग दो, दूसरे mobile से इसका photo click कर लो, आई बात समझ में clear, या फिर ऐसा का ऐसा एक page पर बनाकर अपने room में चिपका दो, इतना सा काम कर लिया यह formula याद हो जाएगा, formula याद करने का जो mentally load होता रहो, खतम हो जाएगा, बस इतना सा काम आपको करना है, कि एक page पे आपके माध्यक मतलब, सीरीस के बिल्कुल मध्य में, मध्य में, सीरीस के मध्य में देखना है, अब देखिए, सवाल दुसरा बनाता हूं, अब माध्यक में थोड़ासा ओर आगे बढ़ते है, ठीके, अब हम थोड़ा सा और आगे की और जाएंगे है ना देखिए जैसे मैंने आप लोगों का टेस्ट लिया है ना टेस्ट लिया टोटल सो नंबर का मैट्स का टेस्ट लिया क्लिया, एक सवाल मैं बनाता हूँ है, सवाल बना रहा हूँ है, सवाल बनाते है, फिरम सौल लों करेंगे, ठीक है, टेस्ट लिया मैंने आपका सो नंबर का, आप टोटल दस स्टुडेंट है, कितने स्टुडेंट है, 10, 10 स्टुडेंट से टोटल आप है न, ठीक है, पानी न रिजल्ट कैसे आया आपके माक्स बताता हूं है ना आपका जो रीजल्ट समझ में यह बात सो नंबर का टेस्ट है और दस लोगों के रिजल्ट अब दस 99 नमबर लाए, तिन इंसान है न, और उसके बाद हाँ, दो लोग 80 नमबर लाए, है न, एक आदमी 85 लाया, है न, ठीक है, और चार लोग 90 नमबर लाए, ये रिजल्ट आपका है न, आता है समझ में, 99 नमबर लाए, तीन लोग, 80 नमबर लाए, दो लोग, 85 नमबर लाया, एक क्या बात समझ में, clear है न, अच्छ है समझ में आ रहा है पूरा क्या है, ठीक है, total 10 लोग हो गए के नी हो गए, 10 लोग है न, total कितने 10 students है न, 10 students है यह आपका result गोशित किया है, क्या क्या, देखो 10 लोगों का result समझ में आ रहा है आप लोगों को, इसी सवाल का हमें माध्यक निकालना है, median, आई बात समझ में, अच्छ है यह आपकी संख्या है, क्या हम क्या बोलें है, frequency, यह आपका x वाला कॉलम है, और यह क्या है आपकी frequency, frequency मतलब बारम बरता या फिर आवरती, आई बात समझ में, और यह marks है आप लोगों के, clear है, ठीक है यह सवाल, अच्छा यह सवाल बनाते बनाते, अपना इतिहास यात करो, last वाली classes का, x और f के उपर काम किया था हमने, f क्या है, x क्या है, पता है के नहीं पता है, तो x और f, यह सवाल बनाते बनाते, x और f, और अच्छे से clear हो गया होगा आपका, कि f किसे कहते है, students की संख है ना, ठीक है, और Marx किसे कहते है, main data, मुख्य data हमारा यह है, आई बात समझ में, number कितने आए, मुख्याधार तो, student की संख्या, उद्देश यह थोड़ी ना, उद्देश तो number कितने आए, तो x वाला data जो होता है, वो मुख्य data होता है, main data होता है, आई बात समझ में clear, तो 99 99 नंबर कितने लोगों का है, तीन बार, 99 नंबर तीन बार, तीन लोगों के, तो बारम बरता होगे, तीन बार या ने की, तीन बार, बार बार, बारम बरता तीन निन निन नवे की, 80 की frequency क्या है, दो लोग, 85 की frequency क्या है, एक और 90 की frequency क्या है, चार, आई बात समझ में clear, अब main data हमीशा किसे बोलते हैं इसे ये नहीं ये main data x ये marks है ना बच्चों के marks का माध्यक निकालना है इंसानों की संख्या का माध्यक थोड़े निकालना है marks का समझारी बात क्लियर x तो ये x है और ये f है ठीक है सबसे पहले बढ़ते क्रम में जमाएंगे सबसे छोटा कोन है? 80, 80 से बढ़ा 85, 85 है ना 2005 से बढ़ा 90 और 90 के बाद 90 बढ़ते क्रम में जमाएंगे सबसे पहले क्लियर ये सवाल इसका माध्यक निकालना है ठीक है सवाल बनाना भी सिखा है मैने आपको, solve करना भी सिखाता है माध्यक बताता हूँ ठीक है अच्छा 80 नंबर लाने वाले कितने लोग है दू है ना 25 नंबर लाने वाले कितने लोग है एक है ना 90 नंबर लाने वाले कितने लोग है चार और 99 नंबर लाने वाले कितने लोग है दस इंसानों का माध्यक निकालना है इसको छोड़ा आप इन दोनों को मिला के overall में ये कहूं आपके सामने के 10 विद्यार्थी कड़े हैं rank wise 10 लोगों को line से खड़ा किया है तो 10 लोगों का माध्यक बिलकुल बीच में 5 वे और 6 के बीच में आएगा कि नहीं आएगा एक दो तीन चार पांच इधर छोड़ दो 6,7,8,9,10 इधर छोड़ दो 10 लोगों का माध्यक मेडियन 5 वे और 6 के बीच में आएगा कि नहीं आएगा आती है क्या बात समझ में क्लियर एतनी बात है ना तो बस हमें ये पता करना है कि 5 वे और 6 के बीच में कौन है आई बात समझ में अब पहले में 10 लोग आपको यहां दिखा तो दू कैसे 10 लोग लाइन से देखे दो के अंदर इसके अंदर पहले 2 लोग आ गए क्या वालो लोग ये दो लोग आ गए क इसमें चार लोग है चूथा पांचवा चटा और साथ वा और इसमें तीन लोग है तीन लोग आठवा आदमी नुव आदमी और आया की नहीं आया है समझ में clear, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 clear, अच्छा total 10 लोग है के नहीं है इस 10 को क्या बोलते हैं, summation F बोलते हैं, summation F या फिर लोगों की संख्या है न, लोगों की संख्या 10 है N, N और summation F, summation F यहने की frequency आवरत्ती का योग, तो N और summation F एक ही बात होती है, आई बात सम इसके अंदर, 2 इनसान छिपे, इसके अंदर, 1 तीसरा, इसके अंदर, 4 छिपे, इसके अंदर, 3, 1, 2, 3, 4, दिखने 10, तो हमारा जो माध्यक है, वो पाचवे और छटे के बीच में आएगा के नहीं आएगा, आई बात समझ में, चलिए, पहले आदमी को नाम देते हैं, इस question को करेंगे, कैसे यह मैं बात में बताऊंगा, शांती से देखना, ठीक है, एक line में खतम कर देंगे, seconds में, seconds में सवाल को हम खतम कर देंगे, यह बस मैं दिखा रहा हूँ आपको थोड़ा सा practically, ताकि मजा आएगा पढ़ने में, interest create होगा ना, चीज अच्छी लगती है, पह A B C D E F G H I O R J, चलिए, यह 10 लोग, यह 10 लोग हो गए, 10 लोग ठीक है, इसमें से A A कितने नंबर लाया, A B S C लाया, B B S C लाया, दोनों यह 80 C C लाया C, C कितना लाया, 85 A, B, F, C लाया, C, कितना लाया, 85 अच्छा, D, E, F, G यह 4 लोग, 90, 90, 90 लाये D, E, F, G, यह 4 लोग कितने लाये 90, 90, 90 और 90 और H, I, J, यह 3 कितने लाये 99, 99, 99, 99 आई बात समझ में, हो गए 10 लोग तो यह मैंने क्या किया इन दो अलग-अलग कॉलम को मिला के पिछले सवालों जैसे सवाल में कनवर्ट कर दिया इस सवाल को उठा कर मैंने पिछले सवाल जैसे सवाल में कनवर्ट कर दिया कि नहीं कर दिया बताए ज़रा मुझे है न एक ही सीरिस जिसमें एक ही सीरिस थी अभी पिछले सावाल हमने किये थे बताइए एक ही सीरिस ठीक है नहीं थी आती है क्या बात समझ में clear एतनी बात है न अब इसका माध्यक कहा आएगा पांच इधर से छोड़ दो बताव यहां बीच में आएगा की नहीं आएगा है न तो इस प्रकार से माध्यक के से निकालते हैं आसपास की दोनों संख्याओं का एवरेज दोनों को जोड़के बटा दो यह तरीका होता है ना माध्यक निकालने का ठीक है या फिर इन दोनों के बीच का 90-90 के बीच में 90 आएगा ना या फिर दोनों को जोड़के आधा कर दो, clear, 90 प्लस 90 बाई 2 करोगे, 180 बाई 2, बताए, 90 आएगा के ने आएगा इसका माध्याग, तो मैं आपको पूरी कहान इसलिए बता रहा हूँ, कि जब इस प्रकार का सवाल है, उसमें भी वही सवाल छिपा है, जो हम पहले करते थे, आ यह मैंने मांक सभी के, तो दोनों सिरिस का यूज करके एक सिरिस बना दी के नहीं बना दी, बताए, जब आती ये बात समझ में, clear है, बढ़ते करम में लिखना, छोटे से बड़े में अरेंज करना, उसके बाद ठीक है, अब देखो, इन दोनों का माध्यक 90 है के नहीं है, आएगा कि नहीं आएगा, अब सवाल उड़ता है कि असर इतना करना पड़ेगा, बिल्कुल नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ मैं आपको बताना चाहरा हूँ, सवाल को अंदर से खोल के दिखाना चाहरा हूँ, clear, अब इतना भी नहीं करना पड़ता, यहीं से आप देख सकत तो यहां से भी दिख रहा था ना, एक से 10 के mid value, पांचवी और छटी आएगी के नहीं आएगी, clear, तो पांचवा भी नभबे छटा भी नभबे, तो नभबे प्लस नभबे भाई दो, जो भी बीच के दो नमबर उन दोनों जोड़के बटा दो करने से आता है कि नहीं आता है तो यह बनाने एक जरूरा नहीं थी, यहां से भी आप देख सकते थे, और अब यदि मैं इसको मिटा भी दू तो भी आप देख सकते हो, क्या बस इनहीं के अंदर, आप जैसी 10 को देखोगे, 10 को देखते से समझ जाओगे, कि हमारा माध्यक पांचवा और छटा दोनों इस जाल देंगे, इसका आई बात समझ में, क्योंकि 10 लोगों में माध्यक क्या होता है, पांचवा और छटे का मीड़ पॉइंट, क्लियर, यानि कि 2 वेल्यू आएंगे, पांचवा और छटी तो पांचवा और छटी आप समझ जाएंगे, पहला, दूसरा, तिसरा, चोथा, प cumulative frequency होती, संचे इतावरती, यह सारे शब्द अब मैं आपको सिखाता हूँ, अब इस सवाल को करेंगे कैसे, यह मैं आपको बताता हूँ है ना, देखिए, एक्जैम में कैसे करोगे आप, ठीक है, marks और यह x, और यह क्या है frequency, यह जमा दिया है मैंने बढ़ते क्रम में, सवा एक चार तीन, दो, एक चार और तीन है ना, ठीक है, 80, 85, 90, 99, ठीक है, दो, एक चार और तीन, अब देखिए, टोटल लोग कितना है, सबसे पहले तो frequency लिख दो आप, summation f कितना है, summation f यहने की n, लोगों की संख्याना, 10, ठीक है, सबसे पहले, माध्यक का formula मैंने आपको बताया है, माध्यक यहने की median का formula, even, even के case में median का formula क्या है, n by 2 eth term, plus n by 2, plus 1 eth term, by 2, यह formula है, even के case में माध्यक निकालने का, even, even है के नहीं है, sum है के नहीं है, अरे जब 10 लोग होते हैं, तो even के case में माध्यक निकालने का formula है, और odd के case में माध्यक निकालने का formula क्या है, n plus 1 by 2 eth term, इतना सा है न, odd के case में ऐसे निकालते हैं, ठीक है, यह odd वाला case है, विशम, आई बात समझ में, हमारा भी sum वाला सम वाल है, ठीक है, तो sum में कैसे निकाल n by 2 plus n by 2 plus 1 by 2, आई बात समझ में clear, तो n by 2 एने की n बराबर 10 है आपका, एक capital n, यह एक ही n है न, एक capital n को small n बना लो, चलो, small n लिख लो, ठीक है, n का value 10 है, 10 by 2, पांचवा पद, प्लस छटवा पद by 2, पांचवा प्लद, प्लद नहीं पद, छटवा पद by 2, अब कुछ न पद का मान, यहां से निकाल के यहां रखोगे, अंसर आजाएगा के नहीं आजाएगा, यह सीधा सा तरीका है, आती यह बात समझ में clear है, अब आप भी जानते हो यार, अच्छा है, फॉर्मला लगाने की जरुत पड़ेगी 10 लोगों में, तो यूं भी आप समझ जाओगे के बीच का पांचवा और चटा यहाएगा, या फिर यह फॉर्मल लगा लो, एक, दो, तिन, चार, पांचवा और चटा आएगा, कि नहीं आएगा, पांचवा प्लस चटा बाई दो, तो यह से भी निकाल सकते हो, पांचवा प्लस चटा बाई दो, clear, अब देखे, अब हम क लिकाल जाती, cumulative frequency, cf, cf को बोलते है, cumulative frequency, कहां पर लिख दू में, cumulative frequency, एक मिले टुकना है न, cf यहने की cumulative frequency, ठीक है, यहाँ लिखते तो है न, cf मतलब होता है, cumulative frequency, frequency, संचईत आवरति, संचईत, आवरति, cumulative frequency, यहने की संचईत आवरति, आई बात समझ में, संचईत आवरति, अब इसका मतलब क्या है, मैं आपको बता था, ठीक है, संचई आँने की संचई करते जा, आवरति को इक ठागरते जाओ, अच्छे, यहाँ की आवरति कितनी है, दो, two में, एक जोड़ा, तो टोटल लोग यहां तक 2 और gap गतने हो गया, 3, 2 में एक जोड़ा, संचय करो आव्रत्थि का, 2 और यहां तक total संचय, गतना हुआ 3, फिर 3 में 4 ओर जोड़ेंगे, 3 Louis चार कितना हो गया, साथ, या फिर total, देखो, यहां तक कि संचैता वरत्ती कितनी हो गई, दो प्लस एक, प्लस चार साथ, या फिर यह 7 लाने का तरीका क्या है, यहां तक जोड लिया न, आपने 3, तो 3 प्लस 4, 7, फिर 7 प्लस 3, 10, एसे जोड़ना है है न, दो, तो दो प्लस एक, तीन, तीन प्लस चार, साथ, है ना, ये क्या आ रहा है समझ मेहारी बात, वहां तक की टोटल संचेटावरत्य है, ठीके, साथ, है ना, ठीक है, और साथ और तीन, दस, यहने कि यहां से भी आप गिन सकते हो, गिनने, जैसे आप एक तो ऐसे काउंट कर है ना, जब बड़े डेटा आएंगे, तो इस प्रकार से मत जड़ो, संचेटावरत्य लिखते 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 लि जैसे पांचवा और छटा पद, यहां तो पांचवा पद क्या है, पांचवा पद आपको देख रहा है, पांचवा और छटे पद का मान रखना है, तभी तो सवाल आगे हलोगा न, फिफ्ट और सिख्थ टम का वेल्यू नी रखोगे तो, सवाल आगे कैसे बढ़ेगा, आती करके खोशते रहते, कहाँ एगा, कहाँ एगा, तो इस स्पीड से फटा फट पांचवा और छटवा पद कहाँ आएगा, जल्दी से खोजने के लिए एक क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी बनाई जाती, आई बात समझ में, अब सुनो मेरी बात है न, पांचवा पद इसके बड़ा नंबर कुन सा है, पांच से बड़ा नंबर ये है क्या नई, ये है क्या नई, ये है क्या नई, ये है, मतलब पांचवा पद इसके अंदर आएगा, समझ आ रही बात क्लियर, पांचवा पद इसके अंदर आएगा, ठीक है, और छटवा पद, है न, अब छटवा प तो पाँचवा पत हम ने खुज लिया कि भईया फिफ्थ टर्म इसी के अंदर आएगा, clear, मतलब यही आएगा, फिफ्थ टर्म इसी पंक्ती में आएगा, आई बात समझ में क्लिकर देने कि इसके अंदर आएगा, पाँचवा पत ठीक है, अब छटवा पत आपको ढूनना है तो छे से बड़ा, छे से बड़ा भी यही है, यह छे से बड़ा यही है, लेकिन सबसे पहले जो आए वो, उपर से सर्च करते चलो, यह छे से बड़ा नहीं है, यह छे से बड़ा है, यहीं कि पाँचवा छटवा दोनों इसी में आएगे, मतलब इसको हम बोलेंगे, इसको माध्यक वर्ग, ध्यान रखना है न, क्या बोलोगे इसको आप, माध्यक वर्ग है न, पांचवा और छटा दोनों इसी में आ रहा है, पांचवा भी इसी में आ रहा है, छटा भी इसी में आ रहा है, इस मिन्स, पांचवे का मान भी 90 और छटवे का मान भी 90, ये मान यहां से लेना है आपको ठीक है न क्योंकि पांचवा छटा दोनों में इसी में आ रहा है तो पांचवे का मान भी 90 और छटवे का मान भी 90 तो दोनों को 90 प्लस 90 हम रखेंगे तो बता ये 90 आ जाएगा अंसर इसका समझ में आई बात cumulative frequency क्या है क्या यूज़े इसका वो जो पद तो यहां से भी डूण सकते छोटा डेटा है लेकिन इसका यूज़ेंगे तो कैसे डूणना है पांच वापत कैसे डूणा हमने ये पांच से छोटा है ये पांच से चोटा है ये पांच से बढ़ा है ये छे से बढ़ा नहीं है ये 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 छे से बढ़ा है चट वापत भी पांच और छे दोनों में से आएंगे मतलब ये आपकी क्या बनी median class, आई बाट सवाल मन में उڑता होगा सब 5 इसमें आ जाता 6 इसमें आ जाता, तो कोई बात नहीं, दो median class हो जाती कोई बात नहीं, 5 का मान यहाँ से ले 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 दे सिल जो टोटल दस आये का, इधर से मत जोड़ो, इधर भी 10 जोड़ रहे हो, फिर उधर भी जोड़ रहे हो, डबल बार जोड़ लिया ना, ये तो लिख दो सीधे, इसको मत जोड़ो अभी, समझ आरी बात है, तो सवाल खुद देदे के 10 लोग हैं, तो हमें समझ में आ जाये का 10 ही जोड़ भी 10 जोड़ो दस ये न बराबर 10, आई बात समझ में, 10 ये ये एन का मन 10 है, जब even हो, तो even के केस में हम केसे निकालते हैं माध्या की ये तरीका है, तो पांचवा और छटवा पर ढूद धुड़ना है, पांचवा और छटवा पर कहां आएगा, पांचवा और ठीक है, क्योंकि हमारा माध्याक 90 है, हमारा माध्याक 90 आया है, नहीं कि है, माध्याक वर गया, आई बात समझ में, क्लियर, तो पहले मैंने इस प्रकार से बताया, फिर सवाल को कैसे करेंगे, ये आपके सामने रखा, ठीक है, चलिए, अब जो मेरी शीट के कुषिन है, उन पहला कुष्चन लेता हूं में, मीन, माध्यतो कलम ने किया था, आज मीडियन, मीडियन का पहला सवाल लेता हूं में, ठीक है न, कुष्चन नमबर पांच जो दिया है, एक, दो, तीन, चार, ये चार सवाल, मीन के थे, पांच वा सवाल मीडियन का है न, मेरी शीट के में लिख रहा हूँ ठीक है marks opt and or frequency क्या लिखा इसने marks opt and or frequency आप जानते इसको x कहते है ठीक है न 0 10 20 30 40 अभी को दिख रहा है properly है ना 0 10 20 30 40 50 60 छीरो दस बीज तीस चालिस पचास साथो सत्तर ठीक है चलिए आठ पांस दस अठारा पक्चिस पांच आठ पांच दस अठारा पक्चिस पांच है न चार और तीन क्लियर है तनी बात ठік है ना? अब देखिए, कहानी क्या है? सुनिए है ना? चलो सबसे पहला टास्क क्या होता है? बढते करम में जमाओ, ओलरेडि जमाओsteps ये में डाटा होता है, ये सिर्फ संख्या होती है बढते करम में जमाओ, ओलरेडि जमाओ आहे ठीक है चलिए सबसे पहले cumulative frequency बनाएंगे है ना संचय तावरत्ति क्लियर इससे पता चलेगा ना total log कितने है ठीक है तभी तो माध्यक का formula लगाएंगे क्योंकि माध्यक के formula में even वाल लगाना है 23 प्लस 18, 41, 41 आएगा शायद है ना सही है ना 425 66 यह गशायद 66 है ना 6, 26, 66 प्लस 5 11, 71 प्लस 4 पिचात्तर, 75 पिचात्तर प्लस 3, 78 यहने की summation इफ कितना है आपका 78 अब आएगा समझ में ए यह n Small N Capital N जो मानना है वो माननो है 79 78 यहने की even है Same formula लगेगा कि नहीं लगेगा Clear एतनी बात है Same formula हम लगा लेंगे 88 यहने की even है तो चलिए माध्यक निकालने का same formula Even है क्या ही यह even यहने की sum है तो माध्यक निकालने का same formula N बराबर 78 ठीक है, एन बराबर किया आए आपका इठिट्तर, सिधे यही से लगाऊंगा, इठिट्तर बटा दो, थर्टीनाइन, उन्तालिस वफद, आएगा थर्टीनाइन थिटम, प्लस थर्टीन, जस्ट अगला टम, हमेशा, हमेशा जस्ट अगला टम, यही बात है न, इठिट्तर ब प्लस वन, तो हमेशा एक टम आगे, यह उन्तालिस आया तो यह चालीस ही आएगा हमेशा, बाइदो है न, यदि यह थर्टीनाइन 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 थर्ट अगला सवाल लेते हैं, सवाल नमबर छे लेते हैं, ठीक है है ना? आजाते हैं, सवाल नमबर छे इधर लेता हूँ, है ना? कुशन नमबर छे ले रहा हूँ, ठीक है? देखिया, सवाल नमबर छे ले रहा हूँ, ठीक है? मार्क्स ओप्टेंड और फ्रिक्वेंसी है ना? मार्क्स ओप्टेंड जो अंका आप लाए विद्यार थी, ठीक है? मार्क्स लिख रहा हूँ, सिर्फ है ना? और फ्रिक्वेंसी एफ, क्या मार्क्स है भहिया? वो पंक्ति में लिखा है, मैं कॉलम में लिख रहा हूँ, असी, पिचात्तर, पिच्चैसी, साथ, सत्तर है ना? 90 एड, 65 क्लियर है ना? ठीक है? अब फ्रिक्वेंसी क्या है, क्या है? तीन, पांच, एक, साथ, दो, आठ, चार बढ़ते करम में लिखो, पहले बढ़ते करम में जमाना पड़ेगा चलिए जमा लेते हैं, Marks और Frequency, सबसे छोटा क्या है, 60, 60 के बाद फिर 65, 70, 70 के बाद फिर 75, 75 के बाद फिर 80, 80 के बाद फिर 85, और फिर 90, 60 के फिरिक्वेंसी क्या है, 60 के फिरिक्वेंसी, 7, 65 के फिरिक्वेंसी क्या है, 4, 60, 60, 70 के फिरिक्वेंसी क्या है, 2, 75 के फिरिक्वेंसी क्या है, 5, और 80 के फिरिक्वेंसी क्या है, 80 के 3 है, और 85 के फिरिक्वेंसी क्या है, 1 और 90 के फिरिक्वेंसी क्या है, 8 अगी बात समझ में clear है चलो हो गया बस अब formula लगाएंगे even का लगेगा odd का लगेगा depend करेगा cumulative frequency निकालते संचेही तावरती साथ 7 और 4 11 11 और 2 13 13 और 5 18 18 और 3 21 21 22 22 28 30 clear है ठीक चलिए 30 यहने की total summation f कितना है आपका 30 summation f यहने की n का value 30 आता है समझ में clear ठीक है चलिए 30 मतलब same formula लगेगा वही वाला है ना माध्यक median का same formula लगेगा क्या formula लगेगा वही एन बाइ 2 एथ टम और इससे एक ज्यादा एन बाइ 2 प्लस 1 बाइ 2 है ना चलो एन क्या है 30 30 बाइ 2 याने की पंदरवा पद 15 टम प्लस एक ज्यादा हमेशा 16 टम बाइ 2 पंदरवा और 16 दोनों इसी में आएगा क्या देखिए क्या आएगा कैसरा पंदरवा प्लस 25 बाइ 2 पिचात्तर ही आ जाएगा क्या बतएगे क्या आएगा मालिया क्या फि ऑ सकतरा है थे क्यो Swed cannot seven कि जा है घुख लेते है ना ठीक सवाल नंबर साथ है न है ठीक है आप यह एक्स और एफ दिया है सी दें एक्स और एफ एक्स क्या दिया है जिरो से दस दस सतर से सी तक है जिरो से दस दस से बीस बीस से तीस तीस से चालिस चालिस से पचास पचास से साथ साथ से सतर और सतर से असी ठीक है फ्रिक्वेंसी की बात करें चे तेरा अठाविस बैयालिस सतरा चाउदा नो ग्यारा चाउदा नौर ग्यारा ठीक है यह है ना देख रहे हैं अब लोग क्लियर है ना बहुत अच्छा कुश्य है ना देखें ठीक है यह यह जो माक से अभी तक देखो डेटा हमारा ऐसा होता था सिंगल वैल्यू अब इसको बलते हैं सतत स्रंखला है ना ठीक है अब इसका जो मीडियन निकालने का फॉर्मूला यह थोड़ा से स्पीशल सवाल है ना इसका मीडियन निकालने का फॉर्मूला थोड़ा सा अलग होगा ठीक है इसका मीडियन निकालने का फॉर्मूला मैं लिख देता हूं नीचे इक continuous इसका median निकालने का formula यह formula कैसे बना यह भी बता सकता हूँ लेकिन बताने में बहुत जादा थोड़ा सा वो हो जाएगा तो उतना आपके काम का नहीं है ठीके न इसका मध्यक निकालने का formula है lower limit plus n by 2 minus previous cumulative frequency previous cumulative frequency upon f into h घवराना नहीं है न यह formula है इसका ठीके यह formula है इसी continuous risk का माध्यक निकालने का formula यह है ठीके अब देख कोन क्या क्या है बताऊंगा अभी पहले चलिए पहले हम cumulative frequency बना लेते हैं ठीके चलिए देखिए cumulative frequency क्या है ठीके चलिए यह cumulative frequency छे प्लस तेरा उननेस उननेस प्लस अठाविस सेतालेस है न ठीके सेतालेस और बैयानलेस नो 89 89 प्लस सत्रा 106 है ना 106 प्लस चवदा 120 120 प्लस 9 129 प्लस 11 है ना 119 प्लस 11 140 ठीके अब देखिए यह संचेताव रखती है ना चलिए अब हम बात करते हैं ठीके तो इन का मान हमारा 140 है क्या ठीके इन का मान 140 आती बात समझ में क्लीर है ठीके इन का मान हमारा 140 है ठीके जब इन का मान 140 हो ठीके तो अब हमें निकालनी होती यहाँ पे median class, यहाँ पर हमेशा है, जैसे n बराबर 140 आया नहीं कि summation f आपका, summation f कितना है, 140 ठीक है, अब हम यहाँ से निकालेंगे median class, आई बात समझ में ठीक है, n बराबर आया 140, तब हम निकालेंगे यहाँ से median class, हमारी median class क्या है, ठीक है, अब देखिए, median class निकालने का तरीका है, माध्यक वर्ग है न, यहाँ वो लिखोंगा मैं, ठीक है, इसको रफ कर दू क्या, थोड़ा सा रफ कर देता हूँ, इसको है, इसको मिटा देता हूँ, छलो मिटा देता हूँ, देखिए यहां पर हम निकालेंगे median class median class निकालना है median class निकालने का तरीका है कि यदी 140 है यदी 140 है तो हमारा माध्यक कहां जाएगा ध्यान देना है 140 even है कि नहीं 140 यदि E1 है तो माध्यक का फॉर्मुला क्या होता है मीडियन का E1 के केस में मीडियन का फॉर्मुला क्या होता है N by 2 अथिटम प्लस N by 2 प्लस 1 अथिटम बाई 2 होता है के नहीं होता है आई बात समझ में यह होता है हमारा माध्यक का फॉर्मुला आई बात समझ में अब N केतना 140 140 बटा 2 रखोगे तो 70 पद प्लस 71 पद बाई 2 आई बात समझ में यदि आप N बराबर 140 रखोगे तो 70 पद प्लस 71 पद बाई 2 इसका विल्यू निकालोगे तो 70.5 तम आएगा क्या क्या आएगा 70.5 तम इसको जोड के करोगे तम के रूप में 70.5 तम है न तो 70.5 तम हमारा है मिडियन का लोकेशन क्या है माध्यक का पोजीशन क्या है 70.5 आई बात समझ में अब देखो वही बात है हम 70.5 पद 71 पद रख देते थे हाँ पर आई बात समझ में clear तो 70.5 पद 71 पद रखने के बाद हम क्या निकालते थे मीडियन निकालते थे ठीक है लेकिन यहाँ 70.5 पद 71 पद अच्छा 70.5 पद 71 पद आएगा कहा 70.5 पद यहाँ आएगा 71 पद यहाँ आएगा यनिकी इसका median क्लास यही वाला बनेगा की ने बनेगा आप median क्लास एसे भी देख सकते है 70 पद 71 पद दोनों कहाँ आएगा देखो 75 पद भी इसी के अंदर आएगा 71 पद यहीं आएगा यनिकी median क्लास होगई इसको बोलते है माध्यकक्षन, माध्यकवर्ग, this is median class, median class है न और इसको निकालने में आपको seconds लगेंगे ठीक है, एसा सवाल अभी तक आपको पूछा नहीं गया, इस प्रकार का सवाल है न, इतने बड़े data पे नहीं आया आपको सवाल अभी तक ठीक है, लेकिन आ सकता है इसमें, और सटीक location निकालना है माध्यकवर्ग की, तो दोनों को जोड़के बटा दो कर दो 75, 70.5 वापत, इन दोनों को छोड़के इसको देख लो, 70.5 तम कहां आएगा, तो 70.5 तम बताईए, इसको भी छोड़ो, 70.1 को छोड़ो, तो 70.5 से जस्ट बड़ा, 70.5 इसमें भ इसमें आएगा, आई बात समझ में, क्लियर, तो यह आपकी हो गई, वो, क्या बोलते हैं, मीडियन क्लास, यह माध्यक कक्ष हो गया, आई बात समझ में, इसको पूरेकों में cover करना है, तो इसमें कहांनी, यह दोनों देख लो, या फिन दोनों जोड़के आधा कर दो, तो बिया, तो मीडियन क्लास ढूड़ने का तरीका आपको समझ में आया कि नहीं आया, कोई जल्दी नहीं है, माध्यक वर्ग के से खोजना है, तरीका समझ में आया कि नहीं है, सेम काम, यह काम हमने अभी पीछे भी किया है, जब इवन होता है, तो यह फॉर्मॉला था, माध् 20.5 आएगा, वही मीडियन क्लास हो गई, आई बात समझ में क्लियर, अब इस मीडियन क्लास का यूज करेंगे हम इस फॉर्मॉले में, आई बात समझ में, और हम निकालेंगे माध्यक, ठीके, तो मीडियन क्लास ढूड़ना आपको आ गई, क्लियर है ना, इसको रिपीट कर करके देखना, ठीके, है न, चलिए, अब इस में मैं आपको बता दू, ठीके, यह एल क्या है यहाँ पर, यह PCF क्या है, F क्या है, H क्या है, यह मैं आपको बता देता हूँ, ठीके, तो इधर पर मैं लिख देता हूँ, L बराबर, L क्या है, L है आपका, lower limit, lower limit of median class, यह L है आपका इसको हिंदी में बोलेंगे माध्यक lower limit of median class, एक मिनट ठीक है lower limit of median class या फिर इसको ऐसा बोल दो lower limit हाँ ठीक है बोल सकते हैं माध्यक वर्ग की निम्नतम सीमा है ना निम्नतम सीमा की निम्नतम सीमा है ना आई बात समझ में, अब आप देखो माध्यक वर्ग की निम्नतम सीमा ठीक है एन मतलब तो पता ही आपको है ना F, F मतलब frequency of median class अभी में व्यापम वाले सवत अच्छा लगेगा आपको माध्यक वर्ग की आवरति माध्यक वर्ग की आवरतिया बारंबारता है ना ठीक है एफ पीसी एफ है ना पीसी एफ यह ने की पी डॉट सी एफ सी एफ तो क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी पी मतलब प्रीवियस प्रीवस क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी है ना ठीक है प्रीवियस यहने की प्रीवियस क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी ठीक है प्रीवियस मतलब अच्छा हमारी प्रीवियस क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी ओफ मीडियन प्रिक्वेंसी ठीक है प्रिवियस क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी हमारी माध्यक वर्ग की क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या है 89 है ना तो इसके जस्ट पहले की इसकी बात हो रही है इसको बोलते है PCF प्रिवियस क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या होता है यहने कि संचैत आवरत्ती प्रि प्रिवियस जस्ट प्रिवियस उसके जस्ट पहले वाली संचे इतावरत्ति आई बात समझ में क्लिए होता है ठीक है हिंदी में लिखेंगे इसको तो हिंदी में लिख देंगे कैसे लिख देंगे हिंदी में माध्यक वर्ग के जस्ट पहले की संचे इतावरत्य है माध्यक वर्ग के पहले की संचे इतावरत्य है सी एफ लिख देता हूँ है ठीक है PCF हो गया आप H बच्चा है न F हो गया L हो गया PCF हो गया आप H बच्चा ठीक है H मतलब होता है Class Size एच मतलब होता है class size यदि की वर्ग का आकार वर्ग का आकार है न यह चार चीज़ा ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ सुनिये, ठीक है 30-40 है के नहीं है हमारे माध्यक वर्ग का हमारे माध्यक वर्ग का वर्ग क्या है, class क्या है वर्गंतराल क्या है माध्यक वर्ग का वर्गंतराल है यह class interval 30 से 40 आई बात समझ में क्या है class interval 30 से 40 ठीक है अब देखिए यह 30 से 40 का जो margin है इसको हम क्या बोलेंगे 10 है क्या margin 10 इसी को हम क्या बोलेंगे class size आई बात समझ में, ये class वर्ग का आकार है, ना ये वर्ग अंतराल है, वर्ग का आकार क्या है, 10, तो इसके वर्ग का आकार कितना है, 10, तो H का विल्यू क्या पूट अप करोगे, 10, clear, lower limit of निम्नतम सीमा, माध्यक वर्ग की निम्नतम सीमा, तो माध्यक वर्ग की निम्नतम सीमा ये उच पचुना आये क्योंकि सारा डेटा इसी में से निकालना है सारे वेल्यूस है ना तो माध्यक वर्ग की निम्नतम सीमा उच्छतम लोवर लिमिट है ना फिर Frequency of Median Class माध्यक वर्ग की आवरत्ती F ये F वाला कोलम माध्यक वर्ग की आवरत्ती 50 है? F का वेल्यू बहिया लिस आ जाएगा दीखे ना माध्यक वर्ग की आवरत्ती क्या है? 50 तो F का वेल्यू क्या आ जाएगा? 50 और Previous Cumulative Frequency से जस्ट पहले की 47 आ जाएगा clear? रख दे वेल्यू ठीक है? तो L कितना है हमारा? L हमारा 30 है L का मान कितना है? 30 है ना? 30 clear? 30 प्लस N by 2 निकालना है तो N by 2 ये नहीं कि 140 by 2 70 आ जाएगा ये? है ना? 140 by 2 ना तो 140 by 2 कितना आ जाएगा है? 70 आई बात समझ में 70 ठीक है? माइनस Previous Cumulative Frequency क्या है? upon में F F याने की Frequency of Median Class 42 F बराबर 42 है ना? ठीक है? और H H Class Size याने की वर्ग का आकार कहा है? H आपका H ये रहा ना 10 Class का Size याने कि कितना अंतरा आल है? 10 का Size clear? बस ये खतम हो गया और क्या? चलिए Solve कर लेते हैं इसको ठीक है? तो 70 माइनस 47 कितना आएगा ये? 70 माइनस 47 सही तो जोडा ना है गलत तो नहीं जोडा 19 47 है ना? ठीक है 70 माइनस 47 कितना आएगा है? 23 इंटू 10 बाई 42 है ना? तो इसको और हल करेंगे आगे 30 प्लस तेविस इंटू 10 बाई 42 इसा कुछ आएगा है ना? कट रहा है किसी से? ठीक है दो से कट रहा है ना? 5 बार ठीक है 30 प्लस 70 माइनस N बाई 2, 140 बाई 2, 70 ठीक है? 70 माइनस 47 है ना? ठीक है देखो इसको बार बार रिपीट करें कोई नया सवाल सामने आएगा उस नया सवाल को इस वीडियो को बार बार रिपीट करके देख देख के करोगे फॉर्मल लगा कर तीन से चार बार में होगी प्रैक्टिस है ना? टाइम लगेगा थोड़ा सा ठीक है 70 माइनस 47 है ना? तो कितना आएगा ये? 23 23 बाई 42 इंटू 10 है ना? ठीक है चलो 2 से 5 बार 2 से 21 बार 21 इंटू 3 इधर जाएगा तो 630 प्लस 23 इंटू 5 कितना आएगा? 115 बाई 21 आएगा ठीक है? तो 630 प्लस 115 कितना आएगा? 745 बाई 21 आएगा ऐसा ना? 745 बाई 21 5 4 हाँ 745 कट रहा है किसी से? 3 से कट रहे है? नहीं कट रहे है 3 से 21 से ही काड़ दे सी थे बस ये इसी प्रकार से अंसर आएगा ना? दस्मलों में आ जाएगा अंसर आपका आती ही क्या समझ में बात? cumulative frequency निकालना सिख गए आप ये इस सीरीज में कैसे निकालना सिख गए आई बात समझ में cumulative frequency निकालना सिख गए इसको देखकर formula लगाना आता है आपको formula लगा कि median class पता कर लोगे आप सबसे पहले formula लिखो आई बात समझ में सबसे पहले formula लिखो formula लिखने के बाद median class का पता करो है ना, तो median class का पता के से चलेगा माध्यक का formula लगाना पड़े, even है तो even का formula यह बनेगा, 75 वापद किसके अंदर आएगा, इसके अंदर, यह median class मिल गई आपको, median class में से data उठा उठा के value put आप करना, L क्या होता है यह 30, L याने की 30 है ना, lower limit of median class, आई बात समझ में अदिमे-दिमें पता चल जाएगा, देख देखकर clear, N क्या 140 by 2, 70 आ जाएगा, ठीक है, previous cumulative frequency just median class के just पीछे की cumulative frequency of median class, frequency of median class 42 है ना, और H class का size 10, आई बात समझ में, बस cumulative frequency बनानी, इसको देखके formula लगाना है, median class पता करना है, cumulative frequency बनाओ, पहला step cumulative frequency बनाओ, दूसरा step median class पता करो, तिसरे step में, formula में value रखो तिरे step में answer आएगा, समझा रहा था, इसलिए बड़ा दिख रहा है ठीक है, यह median के सवाल थे, अब आपके व्यापम में आएवे median वाले सवाल करवा देता हूँ है ना सारे, ठीक है, चलिए देखिए तबकि व्यापम में आएवे median वाले सवाल कर लेते हैं, फिर हम mode पढ़ेंगा, यह बात समझ में, ठीक है मिटा दू इसको, है ना, इस formula को बना रहा है मैं देता हूँ, ठीक है, वेसे आपके व्यापम में ऐसा formula वाला सवाल आया नहीं है, लेकिन आ सकता है आगे, ठीक है, धियान रखें इस चीज़ का है ना, हाँ, चलिए, अब देखिए आगे, मीडियन वाले सवाल सारे करवा देता हूँ, मैं, आपके आयो हुए है, ना, मीडियन हाँ, सब इंजिनियर, 2016, सवाल है, 20, 30, 40, 50, 70, 70, है ना, 900, अब आपको अच्छा लगेगा, ना, 900, 120, और 1,500, है ना, ठीक है, माध्यक निकालना है, ओल्रेड़ी छोटे से बड़े में अरेज़े, माध्यक यानिक बिल्कुल बीच का, 5, 6, 7, 10 लोग है टोटल, पांच ये, इन दोनों के बीच में आएगा, 70 प्लस 70 भाई 2, 70 आजाएगा माध्यक इसका, बोली आएगा किनी आएगा, यह से सवाल आते हैं, आप लोगों को ध्यान रखे हैं, क्या माध्यक आएगा, इसका 70, या फिर फॉर्मूला क्या, देखो, एन बराबर 10 है क्या, टोटल 10 लोग है, यहने कि even है, तो even में क्या फॉर्मूल लगता है, यह होता है, न बराबर 10 दस बाइदो, यहनी कि 5 वापद, प्लस 6 वापद बाइदो, तो 5 वापद भी 70, चेटवापद भी 70, 70 प्लस 70 बाइदो, 70 आजाएगा क्लियर, या फिर यह इस देख लो, बीच में, सबसे पहले छोटे से बड़े में अल्री अरेंज किया हुआ है, तो बिल्कुल बीच का मध्य, 70 और 70 के बीच का 70 प्लस 70 बाइदो, clear? ये median का एक सवाल, ठीक है? अब median के और सवाल लेते हैं माध्य के लिए संख्याओं के विचलोनों का योग किया, एक मिनट, ठीक है न? एक मिनट frequency, ठीक है हाँ, एक और सवाल लेबर इंस्पेक्टर 2017 में आया हुआ देखिए, अच्छा question लेबर इंस्पेक्टर 2017 है न? देखिए, क्या है सवाल? लेबर इंस्पेक्टर 2017 clear है, इतनी बाट ठीक है न? बहुत अच्छा सवाल है देखिए, क्या दिया है इन्होंने? class interval दिया है class interval और cumulative frequency दिया है ठीक है, class interval दिया है 20, 30, 30, 40, 40, 70, 80 20, 30 30, 40 40, 50 50, 60 60, 70 और 70 clear? cumulative frequency दिये इन्होंने 8, 18 अब समझ रहे हैं न? क्या है cumulative frequency? 27, 52, 58, 70 52, 58, 70 आई बात समझ में एक cumulative frequency दिया है किसकी बारंबरता सबसे अधीक है? maximum frequency है अधिक्तम बारंबरता निकाल ली है अधिक्तम बारंबरता किसकी है? मतलब अधिक्तम frequency किसकी है? cumulative नहीं frequency माँगी maximum frequency इसके option में दूँ क्या आपको? 30, 40, 60, 70, 50, 60 option है इसके 30, 40, 60, 50, 63 option और चोथा option है 70, 80 है ना? यह चोथा option ठीक है? यह 70, 80 है ना? 30, 40, 60, 70 यह 4 option है ठीक है? या तो यह 30, 40 या फिर 60, 70 या फिर 50, 60 या फिर 70, 80 किसकी आवरती सबसे ज़्यादा है? cumulative frequency नहीं frequency सबसे ज़्यादा है तो frequency का column हमें बनाना पड़ेगा अच्छा है एक चीज़ हमने सीखी यह सबा लेबल इस्पेक्टर 2017 में इंपोर्टन इधाना frequency से cumulative frequency हमें बनाना आती है अब हम cumulative frequency से frequency कैसे बनाएंगे? तो काम करूँ इसको मैं इधर लिख देता हूँ इसको पूरा इधर लिख देता हूँ 8, 18, 27, 52, 58 और 70 फ्रिक्वेंसी बनाना है यह हमें दिया है तो सबसे पहले frequency दी जाती थी अभी तक अब हमें यह दिया है इससे यह कैसे बनाएंगे 8 18 और 8 में कितना अंतर है? 10 माइनस करना है, difference लेना है अंतर है ना, difference 10 कितना हैगा? 10 27 और 18 का difference कितना है? 9 तो कितना हैगा? 9 52 और 27 का difference कितना है? 25 कितना हैगा? 25 58 और 52 का difference कितना है? 6 70 और 58 का difference कितना है? 2 कैसे बनाएंगे? समझ व्याई बात अच्छा कर लो इसको 8, 8 प्लस 10 हो रहा है 18 18 प्लस 9 हो रहा है 17, 27 प्लस 25 हो रहा है 52, 52 प्लस 6 हो रहा है 58, 89 प्लस 2 हो रहा है 70, clear तो इससे ये कैसे बनाएंगे, आ गई क्या बात समझ में clear अब आप देखो सबस्यादा frequency किसकी है, इसकी है कि नहीं बारम बड़ता यहीं की f अधिक्तम f पुछा है 25, यानि की εण्सर आएगा 50 से 60, तो किसकी बारम बड़ता सबसी ज़दा, पचा से 60 की बारम बड़ता सबसे ज़दा है, तो इससर आएगा 50, 60, समझ गए क्या ? प्यारे प्यारे विद्ध्यार्द इहऊं, समझ गए नहीं समझ गया है ना तो बारंबरता कितनी आईगी पचास से साट क्लियर एतनी बात सभी को है न ठीक है हाँ अब देखे आगे समझ गए ना इस सवाल को केसे में इससे यह बनाया ठीक है सबसे पहले 8 का 9 फिर 8 और डिफेंस लेके क्या कॉपी करो आट और 18 कांतर 10 सब्ता के इस कांतर 97 कांतर 25 फवन एक्ठवन एक्ठवन कांतर 6 एक मिनट माध्यक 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 हाँ एक बड़ा अच्छा सवाल आया है माध्यक का ठीक है ग्राफ वाला सवाल है चलिए इसको बाद में बताता हूँ ग्राफ बनाना पड़ेगा पूरा एक मिनट है ना परास निकलना है हो गया ये माध्यक हो गया ठीक है ठीक है ये भी हो गया ये भी हो गया ठीक है एक मिनट है न, सबल डून डून के सारे करवा देता हूं ठीक है, जो भी आया हूं आपके है न, माध्य हो गया ठीक है न, माध्य हो गया ठीक है, माध्य हो गया, कि समांतर माध्य ठीक है हो गया मध्यक कि पचास मध्यक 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 बस इतने ही सवाल है मध्यक कि यह मध्यक के आई बात समझ में ठीक है इसी प्रकार से बाकी मैंने सब कुस तो बताई दिया आपको छोड़ा तो कुछ भी नहीं है अब एक ग्राफ वाला सवाल आया है माध्यक का लेकिन ग्राफ बनाना टफ हो जाएगा थोड़ा सा है चलिए देखते हैं बनाते हैं ग्राफ है नहीं रेकिन बहुत जादा हो जाएगा यायर देखो मैं सवाल आपको दिखा देता हूँ है ना देखो यह सवाल है एक मिनट मैं कोशिश करता हूँ दिखाने के आपको ना सवाल देखना ठीक है देखो, ये रहा question, ये सवाल दिख रहा आपको graph वाला, ये दिख रहा है graph, ये ऐसा graph है ना इसमें, एक मिनट यार दुंदला नजर आ रहा है हाँ, clarity नहीं आ रही है ठीक है, ये graph वाला सवाल ये ऐसा graph ठीक है, इस सवाल को आप खुद करिएगा, या फिर screenshot बना कर मुझे भी पूनेकर में, सांखी की topic, पूनेकर में 19 सवाल है, है ना, सांखी की topic में, पूनेकर में 19 सवाल है graph वाला, ठीक है है ना, इसका screenshot लेकर, इस्क्रिंशॉट लेकर भेजना ठीक है या फिर मैं करता हूं रूकी थोड़ी देर से सवाल को करवाता हूं है कुछ करता हूं सेटलमेंट इसका ठीक है ग्राफ बनाने में बहुत टाइम लग जाए और बहुत कॉंप्लिकेटड ग्राफ है थोड़ा सा सवाल इजी है वैसे लेबर इंस्पेक्टर में आया हुआ है ठीक है है न चलिए अब आ जाते हैं मोड पर बहु लग तो लेट सेव बहु लग खतम कर लेते हैं बहु लोग को बहु लोग में 10-15 मिट लगा है ज्यादा टाइम नहीं लगेगा है न ठीक है कर लेते हैं बहु लग को भी इंड है न चलिए देखिए मोड सबसे इजी है मोड यने की बहु लग है न ठीक है चलिए एक्जाम्पल एट जो मेरे इसमें दिया उसी को लेता हूं आठवा सवाल मोड वाला शीट वाला है न बहु लग निकालना आपको तीन पांच तीन छे साथ साथ छे साथ चार चार है न छे साथ चार छे साथ और चार ठेक है तीन पांच तीन है ठेक है छे साथ चार छे आठ नो साथ है छे आठ नो और साथ है न बहु लग बहु लग मतलब जो चीज़ सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुए ओ बहु लग है तीन कितनी बार रिपीट हुआ है ज़्यादा बार दिख रहा है, तीन तीन तो दो ही बार हुआ ना शायद, हाँ दो ही बार हुआ, साथ साथ कितनी बार हुआ, साथ साथ चार बार है, एक दो तीन और चार, साथ साथ चार बार है, ठीक है ना, छे कितनी बार है, छे भी तीन ही बार है, छे भी नहीं बनेगा, पांच, चार बनेगा, नहीं बनेगा, साथ बनेगा, इसका बहुलक क्या बना, साथ, सबसे ज़्यादा बार को न आया, साथ, इसलिए बहुलक क्या बनेगा, साथ, क्लियर, एक और सबाले, नवव नमबर, ठीक है, बहुलक क्या लेगी, सबसे ज़्यादा बार आया, क्लियर, नवा सब allora 20-25, 23-25, 20-25, 23-25, 22-24, 25-22, 24, clear, ठीक है, इसमें बहुलक को ने, 25-25, 2-2 बार है, 3-2 बार है, 25 ही दिख रहा है, बहुलक मुझे तो, 25 है, clear, जो सबसे अधा बार है, ठीक है, तस्वा सब ले रहा हूं, कुशन नमर 10 है, 10 सब ठीक है, सवाल नम्बर दस दो सेकंड रुके थोड़ी सी इंक डाल लेता हूं कुशिन नम्बर टेन क्या है दस एकस और एफ दिया है ना एकस क्या दिया है दो चार छे आठ दस बारा ठीक है तीन दो एक यह तीन लिखा है ना तीन दो एक नो पांच चार नो पांच और चार ठीक है यह एकस है है ना समझ जाना ठीक है एक टेवल बना कर दिये इस प्रकार से ठीक है इसका बहुलक कोन है जो सबसे ज़्यादा बार आया हो बहुलक कोन हुआ 8 आई बात समझ में 9 बार कोना है 8 इसलिए बहुलक कोन हुआ 8 clear है ठीक है बस सवाल नंबर 11 और 12 भी इसी प्रकार का है है ना 11 में देखो कौन सबसे ज़्यादा बार आया 24 अठारा बार 11 सवाल में 24 आया ना अठारा बार ठीक है तो उसका बहुलक कोन हुआ सबसे ज़्यादा बार कौन सा नंबर आया 24 आया 8 तो इससे सबसे ज़्यादा बार उससे ज़्यादा बार आया है सबसे ज़्यादा बार आया है 17 बार आया 10 10 कितनी बार आया 17 बार आई बात समझ में ठीक है 10 आया 17 बार यहने कि इसका बहुलक कोन हुआ 10 यह frequency और यह x है तो बहुलक x में से आयेगा सबसे ज़्यादा बार 17 बार आया 10 यह 10 आयेगा ना पुरी टेबल नहीं बनाई मैंने सिर्फ और अंसर निकालने के लिए बनाया ठीक है अब सवाल नंबर 13 और 14 में गेम होगा देखिए आते सवाल नंबर 13 और 14 पर continuous reasons में है ना ठीक है तो आजाते सवाल नंबर 13 और 14 पर है marks और number of students 10 से 20, 80 से 90 तक है 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60, 60 से 70, 70 से 80 और 80 से 90 है ना ठीक है 3, 18, 20, 22, 3, 18, 20, 22, 16, 13, 12, 4, 16, 13, 12, 4, clear है 10, 20, 20, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 60, 70, 70, clear 3, 18, 20, 22, 16, 13, 12, 4, ठीक है हाँ चले अब देखिए continuous race इसमें बहुलक निकालने का एक formula है मैं आपको बताता हूँ formula है z is equal to l1 plus f1 minus f0 upon 2 f1 minus f0 minus f2 है ना l1 plus f1 minus f0 upon 2 f1 इसके बाद और क्या बनेगा एक मिनट रुकिए है 2 f1 minus f0 minus f2 into h into में बनेगा है h ठीक है यह formula होता है इसमें ठीक है इसा सवाल आया है आपको मैं भी करवा हूँ देखो इसा सवाल आपको कब आया है मैं बताता हूँ लेबर इंस्पेक्टर 2017 में आया है इसा सवाल एसा छोटा डिटा है छोटे नंबर है छोटा डिटा है बड़ सेम सवाल सेम फॉर्मल लगा क्या होगा ठीक है ना इसमें भी देखिए अब इसमें सबसे पहले आपको मोड क्लास निकालनी पड़ेगी क्या निकालनी पड़ेगी इसमें आपको मोड क्लास यनि की बहूलक वर्ग जैसे एक मीडियन क्लास निकाली थी मोड क्लास मोड क्लास यनि जो सबसे आदा बार कुन है देखो अल्रेडी बढ़ते करम में ज अब इस mode class की बात करें ठीक है तो इस frequency को ये x है आपका और ये f है इस frequency को हम कहेंगे f1 आई बात समझ में ठीक है f1 और इसके जस्ट पीछे की frequency को f0 कहते है इसके जस्ट आगे की frequency को f2 तो f0, f1, f2 आपको समझ में आ गया है f1 क्या है? frequency of mode class, frequency of mode class है ना, frequency of mode class आता है समझ में ठीक है ना, यहने की बहुलक वर्ग की आवरतिया बारंबरता है ना बहुलक वर्ग की आवरति बोल दो या बारंबरता बोल दो एक ही बात है आई बात समझ में के लिए, f0 क्या है? जस्ट उसके पीछे की बारंबरता है ना, mode class के पीछे की बारंबरता है ना प्रिवियस frequency of mode class है ना, previous frequency of mode class लिखना जरूर नी है, समझना जरूर ये कून क्या-क्या है ना, ठीक है? बहुलक वर्ग के ठीक पहले की frequency है ना ठीक पहले की frequency आता है समझ में ठीक है है ना तो f1 समझ गया आप f1 क्या है f1 सेम यह ना उपर f0 समझ गया f0 क्या है अब f2 की बात करें तो बहुलक वर्ग के ठीक बाद की frequency है ना तो बहुलक वर्ग के है ना next frequency of mode class next next frequency of mode class है ना बहुलक वर्ग के आगे की frequency बहुलक वर्ग के ठीक आगे राइटिंग से समझ में नहीं आएगा लेकिन बोल रहाँ उससे सब्द समझ में आ रहे ना ठीक आगे की frequency या आवरत्ती या बारंबरता है ना ठीक है तो तीन प्रकार के यह तीनों को समझ गए आप क्लिया एच क्या है एच आपकी class size है class size यह 40 से 50 का अंतराल जो ना 10 यह है एच एच आपका class size है वर्ग का आकार है यह है ना दिखरा है सभी को clearly यह आपका वर्ग का आकार है ना ठीक है class size ठीक है और और क्या है यह frequency of mode class लिखा यार मिट गया है ना थोड़ा सा frequency of mode class है ना ठीक है अब इसके अलावा और L1 क्या है lower limit of mode class mode class है ना यहने की बहुलक वर्ग की निमनतम सीमा बहुलक वर्ग की निमनतम सीमा है ना ठीक है एच सब समझ में आई गया चलिए तो बहुलक वर्गी रख दे put up कर दे value तो L1 का value क्या है L1 क्या आपका 40 यह L1 है ना 40 बहुलक वर्ग की निमनतम सीमा 40 प्लस F1 minus F0 F1 क्या है 22 minus F0 क्या है 20 upon 2 F1 तो 2 into 22 minus F0 क्या है 20 minus F2 क्या है 16 clear है ना ठीक है F2 क्या है आपका 16 ठीक है into H class size क्या है 10 10 का आकार है आपका clear बस यह होगी है ना इतना सा देखिए देखिए क्या है मैं आपको बताओ जब यह question आप exam में करोगे तो बस formula लिखके आपको value लगाने table देखके और कुछ भी नहीं करना आपको पता होना चीए F1 यह आएगा F0 पीछे 0,1,2 यह आएगा ना अच्छा 0,1,2 है तो सबसे पहले 0 आएगा फिर 1 आएगा फिर 2 आएगा 1 यहने की बीच वाला mode class तो mode class पे हमेशा बनाएगा 1 के पहले 0,1 के बाद 2 तो अपने आप F0,F1,F2 का value बन जाएगा और उपर उसके lower limit L यहने की L1,40 और H यहने की 10 तो H10 सारे value put up कर दोगे अंसर आजाएगा 44-36,8 कितना आएगा 40-22,2 अपन 44-24,24-24,24-16,8 इंटु 10 by 8 है ना तो 2 से 4 बार यह 5 by 2 हो जाएगा धाई कितना आएगा एंसर आएगा आएगा आपका 42.5 क्लियर है यह 13 नंबर, 14 नंबर का सवाल ऐसा है यह फॉर्मल लगा कि आप लोग कर लेना अब मैं आपके जो previous question आये हैं mode वाले वो करवा देता हूँ ठीक है mode में सबसे पहले एक सवाल आया labor inspector 2017 में है mode चेल लेवर इंस्पेक्टर 2017 में आया है mode का सवाल आपको है ना कि यह mean median mode की कहानी end है ना previous question भी हो गए और पूरा bottom-to-top सारे question भी हो गए ना अब कहानी आपकी एसी है देखिए labor inspector 2017 है ना अब देखिए क्या है कहानी वर्ग लिखा है और बारम बरता लिखा है एसा लिखा है टेबल बनी होई है ठीक है जैसा है वेसा का वेसा picture में आपको दिखा रहा हूँ ठीक है ना जीरो से 10 10 से 20 20 से 30 30 से 40 और 40 से 50 ठीक है यह कहानी है ना यह है कहानी ठीक है चलिए अब देखिए यहाँ पर 0 से 10 5 15 36 2 5 15 36 और 2 ठीक है चलो मोड क्लास यह बनेगी क्या यह मोड क्लास इसको 1 0 2 तो यह F1 यह F0 यह F2 यह L1 और H क्या है आपका 10 H क्या है 10 खतम हो गया सबाद Z is equal to L1 प्लस उपर क्या आता है F1 माइनस F0 उपर क्या आएगा आपका F1 माइनस F0 है ना और मीचे में क्या है यह 1 2 0 अलग अलग इधर अधर मत कर दे ना यह 2 F1 माइनस F0 माइनस F2 आएगा और इंटू में क्या आएगा यहाँ पर H clear तो L1 का value क्या है F1 30 है F0 क्या है 15 है 30 माइनस 15 सीधे 15 आ जाएगा 30 माइनस 15 एफ वन क्या है आपका 30 देखो इजी लगा ना यह सवाल जब किया हमने तो F0 क्या है 15 F2 क्या है 6 है ना तो 60 माइनस 15 पेतालिस 45 माइनस 6 49 15 बाइट इन इंटू H क्या है आपका 10 clear ठीक है तो 3 से 5 बार जा कि इसा आए गए है ना ठीक है तो 20 प्लस 50 बाइट इरह कि 260 प्लस 50 310 बाइट इरह यही अंसर है क्या कि 310 बाइट इरह यह ज़े साही अंसर इसको सॉल्व करेंगे 13 टूज़ा 26 50 13 टूज़ा ट्विन्टी सिक्स फिफ्टी 23.84 इसा कुछ आएगा है ना अंसर इसका ठीक है यह लेबर इंस्पेक्टर है देखें कितना इजीली हुआ कि नहीं हुआ ही बात समझ में clear और mode वाले सवाल आपको करवा देता हूँ जिसमें है ना बहुलक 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 वेर इस बहुलक एक मिनट रुकिया है ना और क्या सवाल है बहुलक वाले देख लेते हैं ठेक है सारे माध्या हैं बहुलक वाला सवाल बहुलक कोई भी सवाल में डाउट होना तो मुझे सिधे वाटस अप कर देना में नंबर दिया हुआ है आप लोगों को है ना बहुलक कहां है और बहुलक कर रेंज हो गया मात्यक हो गया चलिए बहुलक तो नहीं लेकिन एक और चीज़ आपको बताने जरूरे मीन डेविएशन अच्छा याद आया चलिए तो हो गया आपका अब एक और कहानी है पिच्चर में ध्यान देना ने इसके उपर सवाल आए है मीन डेविएशन मीन डेविएशन यहने की माध्य का विचलन जो विचलन होता है विचलन शब्द जो आप देखते है वो डेविएशन है ना माध्य का विचलन ठीक है अब एक सवाल आए इसके उपर सवाल से समझाता हूँ है ना सवाल है एक दो तिन चार पांच मीन डेविशन इसका फॉर्मुला होता है समेशन एकस माइनस एकस बार एकस बार अपोन समेशन एफ या एन है ना समेशन एकस माइनस एकस बार अपोन समेशन एफ या एन लोगों भी संख्या यह फॉर्मुला होता है मीन डेविशन निकलने का ठीक है ना अब सुनिए मेरी बात क्या है कहानी मैं आपको बताता हूँ ठीक है ना संपूर्ण संख्याओं का पूर्ण विचलन का माध्य क्या है ठीक है चला अब हमारे पास सवाल है कि हमें इस स्रीज का माध्य का विचलन निकाल ला है माध्य का विचलन आई बात समझ में तो अब देखिए हम क्या करेंगे यह x है हमारा 1, 2, 3, 4, 5 क्या है x है clear अब हम x-x बार निकालेंगे क्या निकालेंगे हम x-x बार अच्छा n का विल्यू कितना है यहाँ पर n का विल्यू 5 है क्या 5 संख्या नहीं कि n बराबर 5 है क्या यही तो करते थे हम अभी तक यह x है न 5 लोगे total तो n बराबर कितना है 5 खतम बार तो n बराबर तो 5 पूट अप कर देंगे हम पर काई बात समझे में ठीक है इसको ऐसे लगाईए इस प्रकार से है ध्यान देना है न बहुत important expectations आये है n बराबर कितना है 5 है न ठीक है अब x- है सबसे पहले x-बार निकाल ले x-बार यहने की mean x-बार किसको दरशा है दरशात है mean यहने की माध्य यहने की ओसत average को पड़ा था नमने तो इन पांचों का ओसत निकालेंगे तो वो x-बार का विल्यू होगा है 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 बाई 5 तो 15 बाई 5 15 बाई 5 कितना है तो x-बार का विल्यू कितना है 3 तो x-x-बार यहने की 1-3 ऐसा निकालना है x-x-बार यहने की x1 है और x-बार कितना है 3 यहाँ x2 है और x-बार कितना है 3 यहाँ x3 और x-बार भी कितना है 3 x-बार तो सेम है ना 333 x का विल्यू बद लेगा यह एक्स के वैल्यों है, 4-3 है ना, और 5-3, ठीक है, अब आप देखेंगे, ठीक है, कि भाहिया, एक्स माइनस एक्स बार का वैल्यों है, माइनस टू नहीं उसको प्लस में लेना है, एसा साइन है न, यह मोड का साइन होता, मोड है न, मोड यहने की, वो हमेसा प्लस में रिजल्ट लेना है, तो 1-3-2, लेकिन-2 क्या लेंगे, प्लस 2, ध्यान रखना है न, 2-3-1, लेकिन-1 नहीं लेंगे, प्लस 1 लेंगे, 3-3, 0, तो 0 यहोगा, 4-3, प्लस 1 आएगा यहोगी, और यह प्लस 2 आएगा, clear है न, यह x- Dit, €- sign 6 획- ? 6,5 यहने की, 1.2 आएगा, माध्य का विचलन याणे की, मिन डेविएशन, आती है क्या बात समझ में, इसको हम बोलेंगे, मिन डेविएशन, याने की, माध्य का, विचलन, clear है इतनी बात, ठीक है है न, और कोई सवाल इसके उपर आया है, क्या, समझ में आई आई आपको बात माध्य का विचलन कैसे निकालेंगे और कही मीन डेविएशन या देखा हो तो आपको बता देता हूँ है ना एक मिनट रुकी है लेबर इंस्पेक्टर दो हजार सत्रा है ना 36, 48, 48, 50 और 54 है ना ठीक है 40, 48, 50 और 54 ठीक है और एक और सवाल है इधर देखो जरा लेबर इंस्पेक्टर 2017 में आया है है ना ठीक है क्या है सवाल देखिए अंक और इधर है आपके छात्र है ना अंक कितने यह 36, 48, 48, 50, 54 36, 48, 45 और 54 है ना और 4, 3, 5, 1, 7, 6 चात्र की संख्या 4, 3, 5, 1, 7, 6 लेबर इंस्पेक्टर 2017 में आया है सवाल है ना दियान देना ठीक है अब सुनिए आप जानते हैं यह X है और यह F है है ना ठीक है अब फॉर्मुला तो वही लगाएंगे आप समझ आ रही यह बाठ ठीक है अब X कितना है आपका 36, 40, 48, 50, 54 और F कितना है 4, 3, 5, 1, 7 यह आपका F है आती बात समझ में क्लियर है अब सुनिए मेरी बात अब आपको X-X बार चाहिए कि नहीं चाहिए सवाल ने अल्रेडी बोला है कि X बार आप 48 लेंगे है सवाल ने अल्रेडी कनफर्म किया है X बार आपको 48 ही लेना है सवाल ने बोला है कि X बार जो लेना है वो कितना लेना है आपको 48 लेना है ऐसा सवाल वाले ने बोला है ठीक है तो चलिए ऐसा निकालना है ठीक है तो X क्या है यहां का 36, यहां का X क्या है 40, यहां का X क्या है हाँ विचलन ही निकालना है ठीक है चलिए तब इसको यदि हम इस प्रकार से करेंगे ठीक है तो 36 माइनस 12 माइनस 12 को प्लस 12 लिखेंगे आप माइनस 8 को प्लस 8 लिखेंगे आप 0 यह आएगा 2 और यह आएगा 6 जोड़ो जोड़ा इसको तो समेशन एकस माइनस एकस बार का विल्यू आजाएगा कितना आएगा बार आट 20 20 और आट 28 आएगा तो समेशन एक्स माइनस एक्स बार कितना आगया 28 अब एन का विल्यू तो एन यहने की समेशन एफ यहां से निकलेगा एन 4, 5, 6, 7, 7, 5, 12, 13, 13, 17, 20, 20 आएगा समेशन एफ यहने की एन का विल्यू 20 आएगा रखो 20 तो 28 बैब 20 अच्छा इसमें सिर्फ विछलोनों का योग निकालना है अच्छा इसमें हमें समेशन एफ डिवल निकालना है। fd, ठीक है, सुनए मेरी बात, कुछ और निकाल लिए हमने गलती से, इसमे हमें summation fd निकालना है, एक मिनट रुकना है, एक मिनट रुकना है, frequency से किसका multiplication deviation का deviation किसे कहते है इसी x-x bar deviation कहते है deviation यहने कि which line यह क्या है d क्या है यहाँ पर which line आई बात समझ में d क्या है which line deviation बोलते है अंगरेजी में इसको deviation यहने कि which line clear तो यह which line के value आ गए के निया आ गए हमारे आई बात समझ में तो which line में हम इस प्रकार से नहीं करेंगे ठीक है न which line में यह नहीं लगेगा ठीक है सीधे बस जो sign आएगा वो sign लगेगा अपनी जग़ ठीक है which line में इसा नहीं होगा ठीक है चलिए अब देखिए which line में mode नहीं आएगा आपका सिर्फ x-x bar है न ध्यान रखना यह चीज़ ठीक है which line में 36-48-12 यह d का value आ रहा है x-x bar 40-48-8 48-48-0 50-48-2 और यह प्लस 6 अब हमें निकालना है f into d f into d है न तो यह fa और यह d है यह fa और यह d है यह fa यह d है यह fa यह d है यह fa यह d है ठीक है तो 12-48-48 38-24 minus 24 5-0-0 1-2-2 2-2 7-6-42 प्लस का 42 यह f d है अब summation f d निकालना है यह नहीं कि इनको जोड़ दो summation f d निकालना है यह नहीं कि इनको आप जोड़ दो आई बात समझ में जोड़ लेते इनको minus 48-24 minus 22 minus 22 आजाएगा minus 22 और यह plus का चमवालिस है minus 22 plus का चमवालिस minus का 28 आएगा शयद खेला चमवालिस हाँ minus का 28 तो summation f d का answer आएगा इसका minus का 28 आपके option में कुछ और दिया है option में उन्होंने answer में 18 दिया 18 नहीं आएगा minus 28 आएगा इसका summation f d option a आएगा clear summation f d f मतलब frequency और d मतलब which land which land का मतलब समझ में आएगा clear ठीक है है इस प्रकार से है यह होता है min deviation माध्य का विचलन माध्य का विचलन निकालने का formula यह होता है हमें यहाँ पर summation f d निकालना था d यहने की सिर्फ विचलन है ना ठीक है तो विचलन इस प्रकार से निकालते है x minus x bar x में से x bar और x bar हमें already 48 दिया था कि 48 के इर्द गिर्द विचलन करो विचलन यहने की परिवर्तन change यहने की विचलन यहने की परिवर्तन change तो विचलन किसके इर्द गिर्द करना है इन पांचों का विचलन 48 के इर्द गिर्द करना है तो 48 से इन सब का अंतर लेंगे तो 48 से जब अंतर लेंगे तो फरक आएगा विचलन आएगा डिफरेंस आएगा तो 36 से 48 का विचलन, माइनस 12, फिर 40 से 48 का विचलन, माइनस 8, फिर 48 से 48 का विचलन, 0, फिर 48 से 50 का विचलन, 2, समझ आई बात, यह D का विल्यू, इसको बुलते हैं विचलन, यहां mode नहीं आएगा, प्लस नहीं करेंगे, लेकिन वहाँ formula M प्लस होता है, clear ठीक है, अब F into D, F D यहने की F into D, F तो था ही, D बस बनाना था, D विचलन कैसे बनाया, F into D करके, फिर F D का समेशन, यहने की F D का यह, आती है क्या बात समझ में clear है, यह है कहानी आपकी मध्य, माध्य, और बहुलकी, कुछ भी नहीं छोड़ा, एक एक चीज मेंने करवाई है, ठीक है, इसके बा बात समझ में सांखी की का, जहां से भी सवाल देखे, सारे questions आप लगाए, कोई दिक्कत आई, मुझे WhatsApp करें है, chat वाले option में clear है, ठीक है, चली, अब आगे मिलते हैं, log पड़ेंगे, logarithm से न, और YouTube पर तैयार रहें, YouTube पर घमासान के लिए तैयार रहें, constable में full marks लेकर आना ह ठीक है, चली, okay, thank you